दोस्तो बिग बॉस पंद्रे में एक नया अपडेट सामने निकल कर आ रहा है दोस्तो उमर रियाज के भाई यानि आसिम रियाज ने बताया है कि जल्दी ही उमर रियाज की घर में एक बार फिर से एंट्री हो रही है आप लोगों को बता देना चाहता हूं कि अक्सर देखा गया है कि उमर रियाज को सपोर्ट करने के लिए उनके चाहे ब्रोदर आसिम रियाज हो या खुद सल्मान खान हो या उनकी फैंस हो सभी सपोर्ट करते हुए नजर आते हैं एक टास्क के दोरान रसमी देशाई और इधर डेवलीन भटाचारिया की फाइट हुई थी जिस के दोरान देखा गया था कि प्रतिक सेजवाल और इधर उमर रियाज दोनों एक दूसरे से भीड़ते हुए नजर आये थे जिसकी बज़े से उमर रियाज को इस घर से बाहर कर दिया गया था आप लोगों को बता देना चाहता हूं कि फिलाल घर में टिकेट टो फिनाले की रेस बने हुई है और टिकेट टो फिनाले पहले ही जिच चुके हैं उमर रियाज इस घर में एक ऐसे सदसे रहे हैं जिनोंने अपने फैंस का दिल जीता है और वाकई में उमर रियाज का गयम अभी तक कर सबसे अच्छा गयम गिना जाता है लोगों ने काफी पसंद भी कि था लेकिन सल्मान खान ने वीकेंड के बार पर जिस तरीका से आसिम रियाज के ब्रोधर यानि उमर रियाज को इस घर से भार किया है उनके फैन्स को बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा और लगातार बिग बॉस पंद्रे की टी आर पेपर काफी असर भी पड़ रहा है रहे हैं वहाई पर ही बात की जाएं पिर्तिक सेजवाल की कि पिर्तिक सेजवाल ने इतना ज़्यादा इस्टेंड क्यों लिया था तो पिर्तिक सेजवाल का इस्टेंड पर सबकी नजर आ चुकी है और वह बात ये है कि डेवॉलीना बटचारिया कि इस समय सबसे अधिक अ देशान होती दिखाई जुद्धे रही हैं और सबसेदा याद कर रही हैं वो रस्मी देशाई हैं जो कि उमर्याज को ज़्याद करती हुई दिखाई दे रही हैं आप लोगों को दोस्तों बता देना चाहता हूं कि बिग बॉस पंदरे के अंदर आने वाले एपिसोड में ब बताइए थैंक यू सो मज़ गाइज